वर्ल्ड एस्पाइन डे के मौके पर पुर्वी दिली के वसुनरा इन के लेव इलाके स्थित धर्मसीला नराहिना सूपर स्पेसिलिटी हस्पीटल में एस्पाइन से जुड़ी बीमारियों के परती लोगों को जागरुक करने के लिए तीन दिवसी कैम्प का आयोजन किया ग सेराजिब इंडिया प्राइवेट लिमेटेड कंपनी से सीखाने बताया कि वर्ल्ड एस्पाइन डे के उपलक्स पर धर्मसीला नराहिना सूपर स्पेसिलिटी हस्पीटल में एस्पाइन से जुड़ी बीमारियों के परती लोगों को जागरुक करने के लिए तीन दिवसी कैम्प कायोजन किया गया था कैम्प में कम्पनी के तरफ से आटोमेटिक थर्मल मसीन मुफ्त में उपलवद कराई गयी थी जिसमें 250 से ज्यादा लोगों का हीट मसाज किया गया साथ ही 500 से भी ज्यादा लोगों को डीड की हड़ी से होने वाली बीमारियों के परती जाग रुक्या गया सीखा ने बताया कि कोरिया कमपणी दुवारा बनाया गया माश्टर वीतरी मसीन लोगों को स्पैन की समस्यां से बचाता है हीट मसाज से मसल्स मजबूत होता है नमस्कार मेरा नाम शिखा है मैं सेराजिम इंडिया प्रैवेट लिमिटेट से आई हूं सेराजिम एक साउथ कोरिया बेस कम्प्नी है और हम लोग आज हैं पर वर्ल्ड स्पाइन दे के मौके पर ये तीन दिन का कैम्प धर्मशिला नारायन हॉस्पिटल में रं कर रहे हैं जहां पर हम 200 से जादा लोगों को इस मशीन का उप्योग करवा चुके हैं पांसो से ज्यादा लोगों को इस मशीन आपके इनकी रीड की हड़ी का क्या बेनेफिट होता है और उसे क्यों हेल्दी रखना ज़रूरी है यह बता चुके है और लोग यह जानकर बहुत कुछ हो रहे हैं और उनको यहां पर इन मशीन का एक्सपीरियंस करके बहुत अच्छ आज कल का जो लाइस्टाइल है नाइन आर वकिंग हो गया है लोगों को पूरे दिन बैठ के रहे कर काम करना पड़ता है तो इतना हेल्दी हमारा लाइस्टाइल नहीं रह गया जिस टाइम पर जिसके लिए हमें अपने स्पाइन को हल्दी रखना बहुत ज़रूरी है हमार अक्सिबिशन, एक्क्यूपेशर, काईरोपेक्टिक, हीट एंड मसाज यह नैचुरल थर्मल मसाज है जो कि आपकी बोड़ी को नैचुरली हल्दी रखती है धर्मसीला नारायना सूपर स्पेसिलिटी होस्पीटल के सीनियर नियूरो सजर्ण डॉक्टर असीज कुमार स्र आम हो गई है जिसकी वज़े से मसल्स का कमजोर होना है उन्होंने बताया कि भीतरी मसीन एस्पैन की समस्या को बचाता है डॉक्टर के मताबिक इस मसीन में हीट, वाइब्रेशन, म्यूजिक, मसाज, सहीट कई कार एक साथ होता है जो मसल्स को मजबूत करता है मेरा नाम डॉक्टर आशिश कुमार श्रिवास्तव है मैं सीनियर नीरो सरजन हूँ धरमशिला नराना हॉस्पेटल में इस तरह की ठिरेपी बहुत फायदे मन्द है क्योंकि यह इसको धंग से प्रयोक किया जाए तो यह बिमारियों को होने से बचाती है जो की ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ट्रीटमेंट से बहुत से रोग जो है वो डीड़ की हड़ी का ध्यान ना रखने की वज़े से होते हैं डेली का स्ट्रेस है मसल स्पैसम है सोटी मोटी लिगमेंट की प्रॉब्लम्स हैं उन सब के अंदर हीट थेरेपी वाइब्रेशन और जो यह जल्दी शुरू करो अपनी स्पाइन का ध्यान रखना और रेगुलर ध्यान रखो वह ज्यादा इंपॉर्टेंट है बनिसमत की बाल सफेज होने पर मेरी तरह उसके बाद आके डॉक्तर से जो है ऑपरेशन यह दवाई की जरूवत पड़े बैतर ध्यान रखा जाए इस त थोड़ा बहुत जो है अच्छी डायट जिसके अंदर प्रोटीन भी हो इन सब चीजों को रखने से रीड अच्छी रहती है नसे अच्छी रहती है